राशी एक मे यानि की मे महीने का पहला दिन आपके लिए कैसा साबित होगा किस प्रकार से इस दिन को और बहतर बना सकते हो वीडियो के एंड में शुब रंग और शुब अंग आपको जरूर बताऊंगी साथ एक ऐसा सतीक उपाए जिससे आपके हर मुश्किल समाप्त हो सके तो आईए शुरुआत करती हैं पंचांग से एक तारीक को द्वाज शीती थी पूर्व भादर पदनक्षद्र और कृष्ण पक्ष का समी है राहुकाल का समय बारा बचकर अचारा मिनट पर शुरू होगा और एक बचकर सतावन मिनट पर समाप्त होगा राहुकाल के समी को तीनों यूती में आ रही है इस समय में हाला कि लक्ष्मी नारायन योग का निर्मान बुद्ध और शुक्र एक साथ होने से बना रही है लेकिन उसके बावजूद भी आपके लिए कुछ कठीनाईया इस समय में आ सकती है धन की कोई कमी नजर नहीं आ रही धन प्राप्ति क नजर आ रही हूँ आपके सिर में दर्द है सकता है बुद्ध आपको नसों का रोग दे सकता है शुक्र आपकी हडियों में दर्द रख सकता है या फिर गुप्त अंगों का रोग इस समय में जहिलना पर सकता है सावधानी पूरवक दिन को व्यतीत कीचे का इस समय में यात हैं दोस्तों इस दिन आपके लिए शिपरंग और शुप अंक नौ रहेगा अब बात करते हैं उपाइ आपको इसके वेत के बराबर हारा रोगा घ्लाना चाहिए थीकार पशनुत्व हुन total all जोटे में लाल पुश्प और थोड़ा सा कुमकुम और गुर्ड डाल कर जल अर्पित कीचेगा आप सभी समस्याओं से उभर पाओगे अगर इस दन किसी को आटा दान करते हूँ तो नकरात्मक उर्चा पूरी तरीके से समाप्त होगी आपके सभी असफल काम सफल बनेंगे तो ये था सिंग राशी वालों के लिए फर्स्ट मीर राशी फल के बारे में इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे भवी श्यवानी आप पर सटीक बैठे तो कमेंट बॉक्स में जैश्री राम लिख कर चैनल को होसला जरूर भढ़ाईएगा वीडियो को लाइक और शेयर कीज चैनल को सिब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा धन्यवाद